Hey guys, welcome back to our YouTube channel. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं total of five subject marks and average of five subject marks. तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे कि पाँच सब्जेक्ट को इनपुट लेंगे मार्क्स को, और उसके बाद फिर उसका एवरेज को हम लोग फाइंड करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इसको कैसे करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने क्या किया है कि फाइव सब्जेक्ट को डिक्लेयर कर लिया है, P C M, physics, chemistry, maths and economics, English. पाँच सब्जेक्ट हमने यहाँ पे डिक्लेयर किया है और एक वेरिएबल इंटीजर टाइप का हमने डिक्लेयर किया है टोटल, जिसके अंदर हम लोग इन पाँचों सब्जेक्ट का टोटल को स्टोर करवाने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक मैसेज डिस्प्ले किया है यूजर को कि enter the five subject marks. तो फाइव सब्जेक्ट मार्क्स यूजर को मैसेज डिस्प्ले हो चुका है। उसके बाद क्या करेंगे, स्कैनफ इनपुट फंक्शन के थ्रू हम लोग यहाँ पे पाँच सब्जेक्ट का मार्क्स को इनपुट ले लेंगे इंडिविजुअली वेरिएबल में। तो हमने यहाँ पे format specifier percentage D use किया है क्योंकि हमें यहाँ इंटीजर टाइप का वैल्यू को इनपुट लेना है। तो हमने यहाँ पाँचों सब्जेक्ट में इनपुट ले लिया है। उसके बाद क्या करेंगे, इसका टोटल करने के लिए सबको हमने यहाँ पर ऐड कर दिया है। यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि इसको टोटल नाम का वेरिएबल जो हमने बनाया था उसके अंदर क्या करेंगे कि हम लोग स्टोर करवा लेंगे टोटल नाम का वेरिएबल में पाँचों सब्जेक्ट का मार्क्स को। तो अब पाँचों सब्जेक्ट का मार्क्स हमारा वेरिएबल टोटल में स्टोर हो चुका है। तो हमने जो टोटल किया है उसको अब डिस्प्ले करवाएँगे यहाँ पर। तो हमने एक फिर से प्रिंटफ फंक्शन यूज किया है टोटल मार्क्स को डिस्प्ले करने के लिए। तो हमने यहाँ पे टोटल का जो वैल्यू है वो परसेंटेज डी के फॉर्मेट स्पेसिफायर के हेल्प से हमने यहाँ पे डिस्प्ले कर दिया है, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि एवरेज निकालेंगे। तो एवरेज निकालने के लिए हम लोग क्या करना पड़ेगा, टोटल को फाइव सब्जेक्ट से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि टोटल मार्क्स को फाइव से डिवाइड कर देंगे, डिवाइडेड बाय फाइव, और इसको एक वेरिएबल में स्टोर करवा देंगे एवरेज नाम का वेरिएबल में। यहाँ पर ए वी जी नाम का वेरिएबल में हम लोग स्टोर करवा देंगे टोटल मार्क्स को डिवाइड करने के बाद। तो हमने यहाँ पे एवरेज को डिक्लेयर नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे ये रेड एरो दे रहा है क्योंकि ये एक एरर है। तो हमें सबसे पहले यहाँ पे हमें यहाँ डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो हमारा जो एवरेज है वो फ्लोटिंग वैल्यू भी आ सकता है, डिवाइड करने के बाद परसेंटेज जो है फ्लोट में भी आ सकता है, पॉइंट फाइव लाइक इस टाइप का वैल्यू में आ सकता है। तो हम लोग यहाँ पे एक फ्लोट टाइप का एवीजी वेरिएबल को डिक्लेयर करने वाले हैं। ए वी जी, यहाँ पे हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया फ्लोट टाइप का, ठीक है। तो अब यहाँ पे मेरा जो एवरेज था तो पाँच सब्जेक्ट का वो ए वी जी वेरिएबल में स्टोर्ड हो चुका है। तो अब बारी आता है इसको डिस्प्ले कराना का। तो यहाँ पे हम लोग फिर से एक प्रिंटफ फंक्शन यूज करेंगे। प्रिंटफ फंक्शन के अंदर में हम लोग यहाँ पे डालेंगे format specifier percentage F. Percentage F यहाँ पे इसलिए यूज करेंगे क्योंकि हम लोग यहाँ पे फ्लोटिंग वैल्यू को डिस्प्ले कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले लिख लेंगे, एक मैसेज भी डिस्प्ले कर देते हैं, average equal to एवरेज, यहाँ पे एवरेज इक्वल टू यहाँ पर डालेंगे हम लोग फॉर्मेट स्पेसिफायर परसेंटेज एफ, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे डिस्प्ले कर देंगे हमारा एवीजी का वैल्यू। एवीजी का वैल्यू हमने यहाँ पे डिस्प्ले कर दिया है। तो चलिए ये प्रोग्राम तो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम लोग पांच सब्जेक्ट का मार्क्स को इनपुट लेके हम लोग यहाँ पे फाइंड करके देखते हैं टोटल और एवरेज को, ठीक है। तो अब इसको रन करा के देख लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमारा पांच सब्जेक्ट मांग रहा है मार्क्स को, तो हम लोग यहाँ पे डालते हैं thirty five, forty five, fifty five और sixty, fifty six and seventy eight, ठीक है। पांच सब्जेक्ट हमने डाल दिया है। उसके बाद जैसे ही इंटर करते हैं तो ये हमारा जो परसेंटेज दे रहा है, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है, ये एक्यूरेट नहीं दे रहा है। तो ये किस लिए हो रहा है तो हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे। तो ये इसका जो पॉइंट के बाद जो हमने ये जो डिवाइड किया था पाँच से, तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा कि फ्लोटिंग वैल्यू जब आ रहा है तो यहाँ पे 5.0 से डिवाइड करना पड़ेगा। उसके बाद जो भी फ्लोटिंग वैल्यू होगा वो एक्यूरेट आएगा। तो चलिए अब हम लोग फिर से एक बार रन करवा के देख लेते हैं एक वैल्यू को डाल के, जो कि हमारा फ्लोटिंग वैल्यू दे रहा होगा। तो हम लोग फिर से वैल्यू डालते हैं like thirty four, fifty five, sixty, fifty six and sixty seven and eighty five. तो अब, अब देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारा जो एवरेज है पूरा एक्यूरेट निकल के आ रहा है। तो ये बिल्कुल सही है। तो गाइस ये था हमारा आज का प्रोग्राम। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।